दोस्तों, मेरे इस YouTube channel पर आप सबका स्वागत है। आज हम पंडवानी के बारे में पढ़ेंगे, तो चलिए देखते हैं क्या है पंडवानी। पंडवानी जो है महाभारत की कथा का छत्तीसगढ़ी रूपांतरण है। पंडवानी क्या है? महाभारत की कथा का छत्तीसगढ़ी रूप है। छत्तीसगढ़ में पंडवानी sabal singh chauhan की कथा पर आधारित है। छत्तीसगढ़ में पंडवानी किसकी कथा पर आधारित है? sabal singh chauhan की कथा पर आधारित है। पंडवानी में जो नायक होता है वह भीम होता है। पूरी कहानी भीम के ऊपर केंद्रित होती है और इसकी जो नायिका होती है वह द्रौपदी होती है। इसकी नायिका कौन होती है? द्रौपदी। पंडवानी गाने के लिए कोई अवसर की आवश्यकता नहीं होती, इसे कभी भी गा सकते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। इसमें कलाकार कौन कौन से होते हैं? कलाकार इसमें मुख्य गायक हो या गायिका होता है, एक रागी होता है, वाद्य पर संगीत करने वाले लोग होते हैं। कौन कौन होते हैं इसके कलाकार? एक गायक होता है, रागी होता है और वाद्य में संगीत करने वाले दो तीन और लोग होते हैं। इसमें प्रमुख वाद्य यंत्र होता है तंबूरा। तंबूरा को जो गायक है वो पकड़े रहता है और करताल। इसके बाद देखते हैं पंडवानी की शैली। पंडवानी की दो शैली है, एक वेदमती और दूसरा कापालिक। वेदमती में पहले वेदमती देखते हैं। वेदमती को बैठकर गाया जाता है। वेदमती को बैठकर गाया जाता है और इसमें केवल गायन होता है, नृत्य नहीं होता है। इसमें बैठकर गाने से सिर्फ गायन होता है, नृत्य नहीं होता है। पंडवानी के जो प्रमुख कलाकार है वो है, मतलब वेदमती के कलाकार हैं वेदमती शैली के झाड़ू राम देवांगन, रेवा राम साहू और हैं पूना राम निषाद और रितु वर्मा। और इसके कौन है? रितु वर्मा। इसके बाद देखते हैं <clears throat> कापालिक शैली। कापालिक शैली में इसको खड़े होकर गाया जाता है। कापालिक शैली में इसमें खड़े होकर गाया जाता है। ये गाने वाले के कपाल मस्तिष्क पर विद्यमान रहता है। इसमें नृत्य और गायन दोनों होता है। इसमें नृत्य और गायन दोनों होता है। इसके प्रमुख कलाकार हैं तीजन बाई, शांति बाई और उषा बाई। कौन कौन है? तीजन बाई, शांति बाई और उषा बाई कापालिक शैली के कलाकार हैं। छत्तीसगढ़ में जो पंडवानी है प्रधान और देवार जाति के लोग गाते हैं। छत्तीसगढ़ में पंडवानी कौन कौन से जाति के लोग गाते हैं? प्रधान और देवार जाति के लोग। पंडवानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध है। पंडवानी जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध है। इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले जाने वाली महिला हैं तीजन बाई। उसके बाद है पंडवानी गायिका तीजन बाई को पद्मश्री मिला है 1988 में, पद्म भूषण मिला है 2003 में और पद्म विभूषण मिला है 2019 में। पंडवानी के पितामह कहे जाते हैं झाड़ू राम देवांगन। पंडवानी के पिता कौन कहे जाते हैं? झाड़ू राम देवांगन। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।